ASSALAM O ALAIKUM students, welcome to our channel World Of Education. आज हम cs101 का Module No 10 और Module No 11 क्लियर करेंगे। याद रखें Module No 10 और Module No 11 according to new syllabus है। और अब टोटली जो टॉपिक है वो चेंज हो गया है। पीछे आप Module No 9 तक सर्च इंजन के बारे में पढ़ते नहीं हैं, सर्च क्यूरीज के बारे में पढ़ते नहीं कि कौन सी क्यूरी जो है वो बेहतर है, कौन सी क्यूरी अननोन है और इसका क्या क्या रिजल्ट, क्या क्या इम्पैक्ट हो सकता है आपके कंप्यूटर्स पर। अब देखिए Module No 10 क्या है जी, roots of computing. Here we will see how we move from mechanical driven machines to electronics driven machines computers. यानी कि वो ये कह रहा है कि अब मैकेनिकल से इलेक्ट्रॉनिक की तरफ कंप्यूटर का सारा सिस्टम किस तरह आया उसके बारे में हम पढ़ेंगे। सबसे पहले abacus. One of the earlier computing device was the abacus. एक अर्लियर कंप्यूटिंग डिवाइस थी अबैकस। हिस्ट्री टेल हिस्ट्री ये बताती है that is probably had it roots in ancient China and was used in the early Greek and Roman civilizations. यानी कि ये अबैकस आपकी जो इस टाइम शो भी हो रहा है कंप्यूटर स्क्रीन पर, ये देखें ये अबैकस था, ये स्ट्रिंग्स पर कंसिस्ट करता था और इस पर कैलकुलेशन परफॉर्म की जाती थी। जितनी मल्टीप्लाई हम इस पर कर सकते थे, इसके अंदर हम जो है वो प्लस कर सकते थे, माइनस कर सकते थे उस टाइम की टेक्नोलॉजी को यूज़ करते हुए। फिर टेक्नोलॉजी आ गई गियर्स की, यानी अब आप गियर्स को यूज़ करते हुए प्लस माइनस कर सकते हैं, मल्टीप्लाई कर सकते हैं, डिवाइड कर सकते हैं। देखें क्यूरी में क्या लिखा हुआ है, थ्योरी आपकी ये है कि in the time period after the middle ages, middle ages के बाद and before and before the modern era, यानी कि मॉडर्न ज़माने के बाद, the quest for more computing machines was seeded. A few inventors began to experiment with the technology of gears. अब गियर की टेक्नोलॉजी आ गई, किसने दी थी? Among these were Blaise Pascal 1623 to 1662 of France, Gottfried Wilhelm Leibniz of Germany and Charles Babbage of England. ये तमाम तर वो साइंटिस्ट थे जिन्होंने एक गियर्स के मुतल्लिक टेक्नोलॉजी को प्रोवाइड किया था। These machines represent data through gears positioning with data being entered mechanically by establishing initial gear position. यानी वही बात है कि आप गियर्स को एंटर करते थे और इसके ज़रिए आप कुछ ना कुछ टास्क को परफॉर्म कर सकते थे, इसके अलावा कुछ भी नहीं है। ये देखें ये वो कंप्यूटर स्क्रीन है गियर टेक्नोलॉजी की जिसके ज़रिए आप कुछ ना कुछ टास्क परफॉर्म कर सकते थे, एज लाइक एज आप वहाँ पर डिवाइड कर सकते थे, मल्टीप्लाई कर सकते थे, प्लस कर सकते थे या माइनस वगैरह कर सकते थे। फिर पंच कार्ड की टेक्नोलॉजी आ गई। पंच कार्ड हरमन हॉलीवर्ड 1860 टू 1929 ने किया था, who applied the concept of representing information as holes in paper cards. अब यहाँ पे पेपर कार्ड्स पे हम होल्स को जो क्या करते थे, यूज़ करते थे to speed up up tabulation process in the 1860 US census. It was this work by Hollerith that led to the creation of IMB. Such card ultimately came to know as punched card and survived at a popular means of communicating with computers well into 1960. कहने का मकसद ये है कि ये वो टेक्नोलॉजी है जो यहाँ पर कंप्यूटर स्क्रीन पर जो शो हो रही है आपकी। अब यहाँ पर होल्स जनरेट कर दिए जाते थे, होल्स को जनरेट करने के बाद अब यहाँ पर कुछ ना कुछ टास्क को परफॉर्म किया जाता था। फिर उसके बाद E N I A C ये थोड़ा important कॉन्सेप्ट है, इसके मुतालिक MCQS भी आ सकते हैं और आपका जो Short question है वो भी आ सकता है। बट एक चीज़ यहाँ पे याद रखिएगा कि हमने जो ऊपर डेट्स पढ़ी हैं वो आपका जो मिड टर्म होता है वर्चुअल यूनिवर्सिटी उसको नहीं पूछती, तो वो आपको याद करने की भी ज़रूरत नहीं है। देखिए जी, more flexible mechanics such as E N I A C stand for electronic numerical integrator and calculator, developed by John John Mauchly and J Presper Eckert at the Moore School of Electronic Engineer University of Pennsylvania soon followed. यानी कि ये वो साइंटिस्ट थे, इन्होंने क्या किया था, E N I A C को कवर किया था, डिस्कवर किया था। अब इसके अंदर सिर्फ याद करने वाली ये चीज़ है कि fast sheet of E N I A C occupied one eighteen hundred square feet, यानी कि ये अठारह सौ स्क्वायर फीट जगह लेते थे, बीस हज़ार वैक्यूम ट्यूब्स थी, पंद्रह सौ इसके अंदर रिले थी, रिले वो जो टेप होती थी पहले उसको रिले कहा जाता है, दस हज़ार कैपेसिटर्स थे, सत्तर हज़ार रजिस्टर्स थे, दो सौ किलो वाट इलेक्ट्रिसिटी को ये लोग ये लोग लेते थे, ये कंप्यूटर्स लेता होता था, दो सौ किलो वाट इलेक्ट्रिसिटी को यूटिलाइज़ करता होता था। वेट थर्टी टन था इसका, कॉस्ट इसकी उस टाइम पर four lakh eighty seven thousand dollar थी और पाकिस्तानी रुपीज़ में sixty two point five million बनता है। ये वो चीज़ें हैं जो कि आपको याद रखने की ज़रूरत है और इसको एज अ Short question याद भी करना है आपने। फिर रैपिड जो रैपिडली आगे एडवर्टाइजमेंट हुई थी इसकी, ट्रांजिस्टर्स आ गए थे, इंटीग्रेट सर्किट्स आ गए थे, साइज़ रिडक्शन हो गया था, processing power duplicating in two years और I B M launch P C in eighteen eighty one, nineteen eighty one sorry. देखें, कहने का मकसद ये है कि अब ई एन आई सी में फर्दर क्या हुआ था, इसमें चेंजिंग आई थी। जिस तरह आज आपके पास छोटे से छोटा कंप्यूटर मौजूद है तो क्या हो रहा है, वो आप सर्किट्स को यूज़ कर रहे हैं, वैक्यूम ट्यूब को आपने रिप्लेस कर दिया सर्किट्स के साथ। इसके अलावा आपकी कॉस्ट कम होती गई और चीज़ों की जो क्वालिटी थी वो बेहतर होती गई और चीज़ों की स्पीड जो है वो बेहतर होती गई है। फिर आगे वेब आ गई और स्मार्टफोन्स है। वेब और स्मार्टफोन से आजकल कौन वाकिफ़ नहीं है। वेबसाइट्स हमने पहले भी गूगल सर्च क्यूरीज में पढ़ चुके हैं और स्मार्टफोन आज आप यूज़ कर रहे हैं, सबके पास स्मार्टफोन इस टाइम मौजूद हैं। फिर उसके बाद Module No 11 देखें, बिट क्या होता है, ये बहुत important कॉन्सेप्ट है और बहुत इंपॉर्टेंट डेफिनेशन है। बारह दफ़ा ये इसमें वर्चुअल यूनिवर्सिटी के Short question में, मिड टर्म में और असाइनमेंट्स वगैरह में और जीडीबी में पूछी जाती है। What is bit? देखें, बिट एक्चुअली क्या होता है, all kind of information is stored in bit. Bit actually is one number, that is zero या one. Bit is the basic unit of storage. ये भी बहुत important MCQS है, इसे अंडरलाइन कर लें कि बिट क्या है। बिट एक बेसिक यूनिट है स्टोरेज का। बेसिस क्या है इसकी, information is coded as pattern of zero और वन। आप और मैं अच्छे तरीके से जानते हैं कि कंप्यूटर जो है वो इस टाइम बाइनरी लैंग्वेज पे वर्क कर रहा है, यानी binary means two numbers, two numbers are zero and one. Short form of binary digits, one bit can contain only one value. यानी मैंने आपको पहले भी बताया था कि what is bit, bit is actually called the number zero और वन। जीरो और वन का मतलब ये तो या तो एक जीरो होगा या एक वन होगा। This is called bit, ये बिट कहलाती है।
What bits can represent, bits क्या क्या रिप्रेजेंट कर सकती हैं? रिप्रेजेंटिंग नंबर्स, ये नंबर्स को रिप्रेजेंट कर सकती हैं, टेक्स्ट को, ऑडियो को, वीडियो को, इमेजेस को। बज़ाहिर इमेजेस, टेक्स्ट, ऑडियो, वीडियो हमारे पास जो होते हैं वो शो हो रहे होते हैं in the form of audio, in the form of text, but जो कंप्यूटर बैकवर्ड काम कर रहा होता है वो भी ये तमाम तर चीज़ें ज़ीरो वन की फॉर्म में चेंज कर रहा होता है। फिर उसके बाद बिट यूनिट क्या होते हैं? बिट यूनिट्स बहुत इंपॉर्टेंट है, ये MCQS में भी पूछे जाते हैं। 1 बाइट इक्वल टू 8 बिट्स, इसको भी आपने याद करना है। 1 किलो बाइट, किलो बाइट को जो शॉर्ट फॉर्म होती है that is K B one zero two four bytes. 1 megabyte यानी M B one zero two four K B, 1 gigabyte one zero two four M B, 1 terabyte one zero two four G B. इस चीज़ को भी आप याद रखेंगे, ये भी इंपॉर्टेंट है। फिर पैटर्न यूजिंग बिट्स क्या होते हैं? Pattern using bit, in 1 bit we can represent 2 pattern, इधर 0 और 1। एक बिट के अंदर आप दो पैटर्न को रिप्रेजेंट करवा सकते हैं। If we have 2 bits, अगर दो बिट्स हैं देन 4 डिफरेंट पैटर्न, जो 4 डिफरेंट पैटर्न्स हैं can be represent, can be represent as shown in table 2। यानी कि अगर दो बिट्स हैं तो आप 4 बिट्स को क्या कर सकते हैं, रिप्रेजेंट करवा सकते हैं, जिस तरह 0 0, 0 1, 1 0 और 1 1। फिर लेट्स करते हैं जी, टेबल 2 है, बिट 1 है, फिर नंबर ऑफ बिट्स 2 है। यानी कि अब ये शो करवाना चाह रहा है कि अगर एक बिट है तो आपके पास जो नंबर ऑफ पैटर्न्स होंगे वो 2 होंगे, और अगर 2 होंगे तो नंबर ऑफ पैटर्न्स 4 होंगे, अगर 4 होंगे तो नंबर ऑफ पैटर्न जो होंगे वो 16 होंगे, और अगर 3 होंगे तो नंबर ऑफ पैटर्न 8 होंगे। ये वो चीज़ें जो कि आपको याद रखने की बेहद ज़रूरत है, और ये MCQS के अंदर भी बहुत ज़्यादा कंफ्यूजिंग तरीके से उसने पूछा होता है, तो इस चीज़ का अच्छे तरीके से आप रट्टा लगा लें, ये बेहतर है। फिर आगे देखें, आगे ये वो बता रहा है कि आप जो है आ, किस तरह से जो decimal numbers होते हैं उसे binary फॉर्म में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो पेजेस 571, 577 ऑफ योर बुक का जो है ये गाइड बुक की एग्जांपल दे रहा है जो कि आपके LMS में मौजूद है इस टाइम, आप वहाँ से जाके भी डाउनलोड कर सकते हैं। You can find ASCII code using which can using which we can represent different characters. For example, representing characters A, we need to represent it using digit 65. यानी कि जो कैपिटल ए होता है उसका जो कोड होता है कंप्यूटर के अंदर वो 65 होता है। इस चीज़ को भी याद रखिएगा। The bit pattern of 65 would be, अब जो बिट पैटर्न होगा 65 का वो ये होगा 0 1 0 0 0 0 0 1। ये किस तरह से कन्वर्ट करते हैं इसका लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, और इसको फिजिकली तौर पर आपको, अ, करवा भी दूंगा कि 65 को आप binary नंबर में किस तरह कन्वर्ट कर सकते हैं। इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है, आप वहां पर जाके देख सकते हैं और सीख सकते हैं। फिर आगे ये वही तरीका है जो कि फिजिकली तौर पर हम करेंगे, इसके अंदर कुछ भी मुश्किल नहीं है, लेकिन आप लोगों को इसको सीखना पड़ेगा और इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है, आप वहां से जाके देख सकते हैं। 8 का जो, जो कोड होगा डेट इज़ 0 0 0 0 1 ट्रिपल ज़ीरो। अब यहाँ पर इसका जितना भी क्राइटेरिया होगा वो मैं आपको एज अ डिस्क्रिप्शन में लिंक मौजूद है, वहाँ पर जो है मैंने करवाया हुआ है, आप वहाँ से जाके देख सकते हैं। ये आपका Module no 8 और module number, sorry module number 10 और Module No 11 था। Module No 11 से क्वेश्चन आता होता है असाइनमेंट के अंदर और ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आते होते हैं, इसमें शॉर्ट टर्म में भी मिड टर्म में आ सकते हैं एज अ लॉन्ग क्वेश्चन कि आप फलां नंबर को binary number system में कन्वर्ट करें। तो ये आप लाजमी जो डिस्क्रिप्शन में लिंक है उसको लाजमी देखें। और इसके अलावा अगर आपको video अच्छी लगी है तो काइंडली इस video को अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दें, लाइक कर दें और इस channel को सब्सक्राइब भी कर लें। इस channel पर आने वाला हर GDB, हर असाइनमेंट और हर क्विज़ मौजूद होगा। Thank you so much. अल्लाह हाफिज़।